हेलो स्टूडेंट, स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि एक Triangle कैसे बनाया जाता है। अगर Triangle में आपको मालूम होना चाहिए, Triangle में तीन भुजाएँ होती हैं। अगर तीनों भुजाओं का माप दिया है तो उसको कैसे आप compass और scale की हेल्प से बनाएंगे। तो स्टूडेंट, Triangle में मैं लिख दे रहा हूँ कि in a triangle, in a triangle, triangle का तीन भुजा आप सोच समझ के रखते हैं। इसमें क्या शर्त क्या होता है, Triangle तभी बन सकता है अगर तीनों भुजा को माप दिया है, जब किसी दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा जब होता है तो उससे क्या बन जाता है, तो Triangle बन जाता है। <clears throat> अगर हम एक पाँच सेंटीमीटर मान रहे हैं, पाँच सी एम एक भुजा है, और दूसरा मान लीजिए आठ सी एम मान रहे हैं, एक भुजा हमको ऐसा रखना होगा कि दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से हमेशा क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। तो मैं इसे फोर रख दे रहा हूँ, एक रख दे रहा हूँ फोर, <coughs> फोर सी एम। तो यहाँ पर देखेंगे शर्त पूरा हो जा रहा है कि फाइव और फोर दो आपने जोड़ा, ठीक है, नाइन हुआ, जो कि तीसरी भुजा से क्या है, बड़ा है। यानी कि आप देखेंगे जो सबसे बड़ा भुजा आठ सेंटीमीटर, इसको छोड़ दीजिए, आठ सेंटीमीटर छोड़ दिए तो बचा आपका पाँच सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर। इन दोनों भुजाओं का योग तीसरी भुजा से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। तो पाँच चार नौ जो कि इससे ज़्यादा है, इसका मतलब इससे आपका Triangle बन जाएगा। अगर हम कुछ ऐसा रखें, बाई चांस यहाँ पर हम थ्री रख दें तो पाँच तीन आठ इसके बराबर हो जाएगा, तब आपका Triangle नहीं बनेगा, बराबर रहेगा, कम भी हो जाएगा। बाई चांस हम टू रख दें तो पाँच दो सात होगा, आठ से कम हो जाएगा, तो Triangle नहीं बनेगा। तो ये भी आपका होता है, सोच समझ के रखा जाता है। फिलहाल आपको अगर क्वेश्चन ऐसा मिला है तो आपको बोल रहा है कि Triangle एक कंस्ट्रक्ट करो, रचना करो, तो उसको बनाने का रोल क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए मान लेते हैं लेट, लेट माने क्या होता है, माना, इसका नाम दे देते हैं कि ए बी बराबर हो जाएगा फाइव सी एम और बी सी बराबर रख दे रहे हैं हम एट सी एम को, और फिर सी ए रख दे रहे हैं फोर सी एम। अब हम इस माप का Triangle बना के दिखाते हैं। तो सर्वप्रथम क्या करते हैं, आप कोई भुजा फ्री है उठा बनाने के लिए, लेकिन इसमें क्या होता है, रफ स्केच बना लिया जाता है, रफ वर्क कर लिया जाता है कि आपका कैसे आप बनाना है। रफ स्केच इसको लिखते हैं, रफ स्केच। लेकिन मैं इसे मान लीजिए यही ए बी सी है, तो हम मैं बना रहा हूँ रफ पे। तो यहाँ पर देखेंगे ए बी का माप है पाँच सी एम है, बी सी का है एट सी एम और फिर सी ए का है फोर सी एम। इसी माप को आपको बनाना है compass की हेल्प से, सही है, शुद्ध रूप में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे रफ स्केच में बी सी आठ सेंटीमीटर है। सर्वप्रथम आप क्या करेंगे, आठ सेंटीमीटर का एक लाइन खींच देंगे। तो मैं यहाँ पर आठ सेंटीमीटर का लाइन खींच दे रहा हूँ। तो यहाँ पर ध्यान देंगे कि यहाँ पर जहाँ जीरो शुरू होता है वहाँ से आपका लाइन खींचना है, शुरू से नहीं। तो मैं आठ सेंटीमीटर का लाइन खींच दिया।
जिसका नाम यहाँ पर पॉइंट बना लेंगे। पॉइंट बनाने के बाद इसका नाम दे सकते हैं, क्योंकि बीसी नाम दिया हूँ क्वेश्चन में, तो इसको बीसी नाम दे दिया गया। अब क्या करेंगे, यहाँ देखेंगे पाँच सेंटीमीटर यहाँ से आपको है, तब आप scale में पाँच सेंटीमीटर भर लेंगे। तो मैं जीरो से पाँच सेंटीमीटर क्या कर रहा हूँ, इसमें भर ले रहा हूँ। यहाँ से ऐसे करके पाँच तक लेके जाके इसमें क्या करेंगे, भर लेंगे। और हमने भर लिया। और उसके बाद क्या करेंगे, बी को सेंटर मान के, बी को केंद्र मानकर एक अर्क लगाएंगे। उसी पाँच सेंटीमीटर क्या करेंगे, अर्क लगाएंगे। देखिए हमने अर्क लगा दिया, थोड़ा बड़ा ही रहे, कम ना रहे कि दोबारा खींचना ना पड़े। पुनः क्या करेंगे, सेंटर सी को मानेंगे। अब केंद्र किसको मानेंगे, सी को। और सी से आपको खींचना है कितने के, चार सेंटीमीटर। तो पुनः चार सेंटीमीटर क्या करेंगे, इसमें आप भर लेंगे। जीरो से रख के चार सेंटीमीटर तक इसको लेके आ जाइए। तो हमने चार सेंटीमीटर देखिए यहाँ पर भर लिया। अब क्या करेंगे, यही यहाँ सेंटर सी को रख के और इसको जो लाइन है इसको काट देंगे। देखिए अभी नहीं कटा, छोटा पड़ गया। तो क्या करेंगे, एक बार फिर से इसको काटना पड़ेगा, लाइन बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं इस पर रख के फिर बढ़ा लेता हूँ या फिर माप के कर सकता हूँ, क्योंकि ये हमने <coughs> पाँच सेंटीमीटर लाइन खींचा था तो ये हो गया फाइव सेंटीमीटर का, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि ये दूसरे को इंटरसेक्ट कर दे, प्रतिच्छेद कर दे, काट दे। तो यहाँ पर देखेंगे आपको इंटरसेक्ट पॉइंट मिल गया है, जिसका नाम होगा ए, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे शीर्ष आपका ए है। तो अब क्या करेंगे, इस ए से इसको मिला देंगे, बी को ए से मिलाइए और यहाँ पर ए को सी से मिलाइए। तो जिस माप का आपका दिया था त्रिभुज बनाने के लिए, उस माप का त्रिभुज बन गया असली। तो यहाँ पर इसको लिख देंगे कि ए बी है पाँच सेंटीमीटर और बी सी है एट सेंटीमीटर और ए सी है फोर सी एम। तो स्टूडेंट बहुत ईजी होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह का वीडियो मेरा नेक्स्ट भी रहेगा। तो अगला वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।